कहते हैं म्यूजिक या संगीत जिंदगी है, तभी तो हमारा दिल धड़कता है। और म्यूजिक एक ऐसी भाषा है जो कोई पर्टिकुलर वर्ड्स में नहीं बात करता, बल्कि वो बात करता है इमोशंस में। हमारा हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक भी एक ऐसी ही धरोहर है जिसमें आपको ऐसे ऐसे नायाब हीरे मिलेंगे जिसका मोल लगाना बड़े से बड़े संगीतकार के बस की बात नहीं है। और जब क्लासिकल म्यूजिक और पॉप म्यूजिक का फ्यूजन हो जाए, बस अब तो आपके कानों में सुरों की ऐसी चाशनी घुलेगी और ऐसा मजा दिलाएगी कि आप झूमने पर मजबूर हो जाएंगे। कुछ ऐसी ही कोशिश की गई है bandish bandits में। मेरा नाम है Ankush और आज मैं अपने चैनल BollyFryDay पर लेके आया हूँ Amazon Prime पर लेटेस्ट रिलीज हुई वेब सीरीज bandish bandits का रिव्यू। और हाँ, अभी तक आपने सब्सक्राइब वाला बटन दबाया कि नहीं? इस वेब सीरीज की सबसे अच्छी बात है इसका यूनिक सब्जेक्ट, जो कि आजकल की फिल्मों या वेब सीरीज के बीच में एक welcome change जैसा है। ये वेब सीरीज जोधपुर में बेस्ड है एक क्लासिकल म्यूजिक घराने राठौर खानदान पर, जिसके फ्लैग बियरर हैं Naseeruddin Shah और पंडित जी। पंडित जी एक बहुत ही स्ट्रिक्ट टीचर हैं और उनसे म्यूजिक सीखना पहाड़ तोड़ने जैसा है। Radhe पंडित जी का पोता है और उसकी एक ही ख्वाहिश है कि वो पंडित जी का उत्तराधिकारी बनकर खानदान के म्यूजिक को और बुलंदियों पर ले जाए। दूसरी ओर है एक यूट्यूब सेंसेशन Tamanna, जिसका भी एक सपना है और वो है अपनी आइडल क्वीन एली के साथ परफॉर्म करने का। अब कहानी कुछ ऐसे अलाप और तान लेती है कि Radhe और Tamanna के सुरों के तार साथ में बन जाते हैं और तब शुरू होता है एक म्यूजिकल धमाका। क्या Radhe पंडित जी की परीक्षा में खरा उतरकर अपनी मंजिल तक पहुंच पाएगा? क्या Tamanna अपनी आइडल के साथ परफॉर्म करने का सपना पूरा कर पाएगी, या फिर उसकी दुनिया व्यूज और लाइक्स में ही समेट के रह जाएगी? और क्या Radhe और Tamanna का संगम सिर्फ म्यूजिक तक ही सीमित रहेगा या उनके बीच का इश्क भी परवान चढ़ेगा? इन सब सवालों का जवाब मिल जाएगा आपको इस वेब सीरीज में। पर हाँ, इसे खत्म करने के लिए आपको खर्च करने पड़ेंगे आठ नौ घंटे, मतलब पूरा नाइट आउट। इस वेब सीरीज का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है इसका म्यूजिक। शंकर एहसान लॉय ने क्लासिकल म्यूजिक के सुरों से सजी हुई ऐसी थाली परोसी है कि आप उंगलियां चाटते रह जाएंगे। मतलब ऐसा म्यूजिक आपको बहुत कम सुनने को मिलता है, तो ये एक अनोखा एक्सपीरियंस है। वैरायटी ऑफ सिंगर्स और फ्यूजन म्यूजिक एक अलग ही समा बांध देता है। तो आइए अब बात करते हैं एक्टिंग की। इस फिल्म के लीड पेयर हैं Ritwik Bhowmik और Shreya Chaudhry, और दोनों ने ही बेहतरीन काम किया है। ऋत्विक तो क्लासिकल सिंगर के रोल में किसी प्रोफेशनल की तरह घुस गए हैं और उनका अंदाज तारीफ काबिल है। श्रेया ने भी अपने ग्लैमरस यूट्यूब सेंसेशन के रोल को बखूबी निभाया है। Naseeruddin Shah पंडित जी के रोल में पिक्चर परफेक्ट हैं और सपोर्टिंग रोल्स में Atul Kulkarni, Sheeba Chaddha, Rajesh Tailang और कुणाल रॉय सभी ने बहुत अच्छा काम किया है। मतलब एक्टिंग के डिपार्टमेंट में ये वेब सीरीज डिस्टिंक्शन से पास होती है। इसके अलावा राजस्थान की लोकेशंस को बेहतरीन तरीके से कैप्चर किया गया है, जो कि इस सीरीज की लुक और फील को इंक्रीज करता है। सेट्स और लोकेशंस काफी ऑथेंटिक लगते हैं। अब बात करते हैं नेगेटिव्स की, और इस वेब सीरीज की सबसे बड़े नेगेटिव पॉइंट है इसकी स्टोरी लाइन और इसका डायरेक्शन। स्टोरी जितने प्रॉमिसिंग नोट पर चालू होती है, वैसे पूरे ड्यूरेशन में कंसिस्टेंसी मेंटेन नहीं कर पाती है। कई सीन्स को बहुत जल्दबाजी या मैच्योरिश वे में फिल्माया गया है, जैसे कि क्लाइमेक्स सीन। उसमें जितने हाई मोमेंट्स हैं, वैसे ही काफी जगह पर आप धड़ाम से आके गिर जाते हैं। आखिरी एपिसोड्स में लीड एक्ट्रेस ऐसे गायब हो जाती है जैसे गधे के सर से सींग।
ये बहुत अटपटा सा लगता है। Tamanna सात दिन में अपना कॉन्सर्ट जोधपुर जैसे शहर में ऑर्गेनाइज कर लेती है और पाँच हज़ार रुपये की टिकटें भी बेच लेती है। ये समझ से बाहर है। इसी तरह काफ़ी इलॉजिकल चीज़ों को बीच में घुसाकर अननेसेसरली इस वेब सीरीज़ की लेंथ को बड़ा किया गया है। ये वेब सीरीज़ सात से आठ एपिसोड्स में ख़त्म हो जानी चाहिए थी। इस वेब सीरीज़ में जगह जगह पे गाली गलौज है तो फैमिली के साथ देखना इतना कंफर्टेबल नहीं होगा। So I consider this as a one time watch. Overall एक ये डिफरेंट एक्सपीरियंस है। सो मैं इस सीरीज़ को दूंगा six out of ten points. और अगर इसकी राइटिंग और डायरेक्शन पे काफ़ी काम किया गया होता तो ये एक अमेजिंग वेब सीरीज़ हो सकती थी। बट स्टिल अगर आपके पास टाइम है तो do watch this for outstanding music and strong acting performances. और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आपने ये वेब सीरीज़ देखी है तो कमेंट सेक्शन में देख के ज़रूर बताइए कि आपको ये कैसी लगी। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।